अस्सलाम वालेकुम, चैनल Bismillah Rasoi में आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी दिल्ली का फेमस नाश्ता और बहुत ही ज़्यादा फेमस recipe. हम बनाएंगे Halwa Paratha. क्योंकि हम दिल्ली से बिलोंग करते हैं तो काफ़ी बार हमने ये Halwa Paratha खाया है Jama masjid पर जाकर, जो कि बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस होता है। तो बस हमने सोचा क्यों ना ये रेसिपी अपने स्टाइल में कन्वर्ट करके आपके साथ शेयर करें ताकि आप भी इजीली Halwa Paratha घर पर बनाकर इंजॉय कर सकें। तो चलिए देख लेते हैं इसकी इजी और मज़ेदार सी रेसिपी। तो चलिए Halwa Paratha बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम डो तैयार कर लेंगे। एक मिक्सिंग बोल में लेंगे छह सौ ग्राम मैदा और उसमें ऐड कर देंगे टू टेबल स्पून सूजी और साथ ही हम ऐड कर देंगे टू टेबल स्पून दही, टू टेबल स्पून ऑयल और थोड़ा सा नमक। और इन सभी इंग्रेडिएंट्स को अब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके इसका एक अच्छा सा सॉफ्ट सा डो तैयार कर लेंगे। और ये लीजिए, बहुत सॉफ्ट सा डो हमारा बनकर तैयार हो चुका है। अब हम इसको आधे घंटे के लिए रख देंगे रेस्ट पर और उसके बाद बनाएंगे इसके पराठे। तो चलिए हलवा बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बनाएंगे शीरा, जिसके लिए हमने एक बर्तन में लिया है एक लीटर पानी और उसमें ऐड किया है थोड़ा सा फूड कलर। अब हम इसको अच्छे से मिला लेंगे। फूड कलर को अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसमें ऐड कर देंगे दो सौ ग्राम चीनी। चीनी आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा भी ले सकते हैं। चीनी को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम इसमें करेंगे बॉयल आने का इंतज़ार। तो चलिए शीरे को हम एक साइड कुक होने देते हैं और लेंगे एक कढ़ाई, उसमें ऐड करेंगे हम सौ ग्राम घी। घी गर्म हो चुका है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे दो हरी इलायची। हरी इलायची ऐड करने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे ड्राई फ्रूट्स। ड्राई फ्रूट्स में हमने लिए किशमिश और बादाम। आप अपने टेस्ट के हिसाब से कोई से भी ड्राई फ्रूट्स इसमें ऐड कर सकते हैं। और अब हम सभी ड्राई फ्रूट्स को हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। सभी ड्राई फ्रूट्स अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं और शीरे में भी बॉयल आ गया है। अब हम इस शीरे को ऐड कर देंगे घी और ड्राई फ्रूट्स में। और ये लीजिए, बॉयल भी आ चुका है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे सूजी। वीडियो लंबी ना हो इसलिए पहले ही हमने सूजी को सौ ग्राम घी में भून कर रख लिया था। और सूजी को हम इसमें मिला देंगे और मीडियम फ्लेम पर हम इसको मिक्स कर देंगे ताकि इसमें कोई लम्स ना बने। और इसको हम तब तक चलाते जाएंगे जब तक कि इसकी कंसिस्टेंसी हलवे जैसी नहीं हो जाती है। और अब हम इसमें ऐड कर देंगे एक पिंच इलायची पाउडर और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
आपने देखा ही होगा Jama masjid पर मिलने वाला Halwa Paratha जो होता है उसमें हलवा बहुत ही पतला होता है और जो हम घर पर हलवा बनाते हैं वो इतना पतला नहीं होता है। तो आज हम दिल्ली की famous recipe बना रहे हैं, तो इसका हलवा भी हम बिल्कुल वैसे ही बनाएंगे। हलवे की कंसिस्टेंसी हम थोड़ी पतली रखेंगे। और ये लीजिए हलवा हमारा बनकर तैयार है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे चार से पाँच ड्रॉप केवड़ा वाटर। चलिए अब हलवे को गार्निश कर लेते हैं। पहले हम इसमें ऐड करेंगे बादाम। आप कोई से भी ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं गार्निशिंग के लिए। अब ऐड कर देंगे टूटी फ्रूटी। और ये लीजिए एकदम मज़ेदार कलरफुल हलवा बनकर रेडी है। टूटी फ्रूटी मैंने यहाँ पर रेड, ग्रीन और येलो यूज़ की है। आपके पास जो अवेलेबल हो आप वो ले सकते हैं। अब हम हलवे को रख देंगे एक साइड। और ये देखें आप कितना ब्यूटीफुल लग रहा है देखने में, खाने में भी ये उतना ही लाजवाब बना है। तो चलिए अब पराठा बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम एक कढ़ाई लेंगे, गैस को ऑन करेंगे और उसमें ऐड करेंगे ऑयल। पराठे फ्राई करने के लिए हमने यूज़ किया है सफोला गोल्ड ऑयल, क्योंकि ये लाइट वेट होता है और हेल्थ के लिए भी अच्छा होता है। तो चलिए अब ऑयल को गर्म होने देते हैं। पराठे के डो को भी रखे हुए आधा घंटा हो चुका था। अब हम इसको बोल में से निकाल लेंगे। सरफेस पर हम पहले ऑयल लगा लेंगे और हाथों पे भी हम ऑयल लगा लेंगे। और इसको अब हम हाथों की मदद से इस तरह से मसल लेंगे और इसको और ज़्यादा हम सॉफ्ट कर लेंगे। ये देखा आप इस तरह से। और अब हम थोड़ा सा पोर्शन लेंगे और इक्वल साइज़ की हम बॉल्स तैयार कर लेंगे। ये देखा आप इस तरह से। और ये सभी बॉल्स बनकर तैयार है। अब हम एक बॉल उठाएंगे और हाथों की मदद से हम उसको इस तरह से फैला लेंगे। इसमें हम बेलन का यूज़ नहीं करेंगे, सिर्फ हाथों पर हमारे ऑयल लगा होगा और इस तरह से हम उसको फैलाते जाएंगे। इसको मैक्सिमम फैलाने के बाद हमें फॉक की हेल्प से इसमें छेद कर देंगे ताकि ये फूले ना, इस तरह से। तो चलिए फ्राई कर लेते हैं। ऑयल भी गर्म हो चुका है, हम इसमें ऐड कर देंगे। एक साइड से फ्राई हो जाने के बाद हम इसकी साइड चेंज कर देंगे। और ये देखें पराठा बनकर हमारा तैयार है। इसी तरीके से हम बाकी के पराठे भी तैयार कर लेंगे। पराठे का साइज़ हमने छोटा रखा है क्योंकि घर में इतनी बड़ी कढ़ाइयाँ नहीं होती है कि उसमें बड़ा पराठा फ्राई हो सके। बाहर जो पराठा होता है वो बहुत बड़ा होता है। इसको हमने घर में बनाया तो इसका साइज़ हमने छोटा ही रखा है। और ये लीजिए एकदम शानदार हमारा पराठा बनकर तैयार है। देखने में भी कितना मज़ेदार लग रहा है। तो चलिए अब बाकी के पराठे भी हम इसी तरीके से बना लेंगे। और ये लीजिए दूसरा पराठा भी बनकर तैयार है। हलवा भी हमारा तैयार है, पराठे भी हमारे गर्मा गर्म तैयार हैं। तो देर किस बात की, आइए इसको सर्व कर लेते हैं। और ये लीजिए Jama masjid का फेमस Halwa Paratha बनकर तैयार है। तो ये थी आज की रेसिपी। I hope आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। हमारे तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। रेसिपी अच्छी लगे तो इसको लाइक और फैमिली फ्रेंड्स में शेयर करिएगा।
और हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि अगर आप कभी Jama masjid घूमने जाते हैं तो आपको वहाँ पर जाकर क्या खाना सबसे ज़्यादा पसंद है। चलिए एक पराठा मैं आपको तोड़कर भी दिखा देती हूँ कि अंदर से कितना सॉफ्ट और बाहर से एकदम क्रिस्पी बना है। ये देखें आप, पराठा एकदम सॉफ्ट है और बाहर से बहुत ही क्रिस्पी है। ये देखें आप। और मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है, चैनल पर पहली बार आए हैं तो वन टाइम Subscribe करिएगा। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।